हेलो गाईज सब्सक्राइब कीजिए दीप टॉक्स चैनल को नई नई मोटिवेशनल एंड पोजिटिव बाते सिखने के लिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए साइज नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए हेलो गाईज स्वागत आपका हमाई इस पोजिटिव यूटूब चैनल पे जिसका नाम है डीप टॉक्स मैंने मिस दीप टॉकर डीप टॉक्स एक कैसी चैनल है जहां वह मलगलग मोटिवेशनल एंड पोजिटिव थोट्स की बात करते हैं और उससे हमाई लाइफ में पोजि पोजिव थोट रहे हमने अचिव की अलग लग अचिवमेंट्स पे बेस करता है उस अचिवमेंट्स का हमाई लाइफ में कितना महत्वह है कितना इंपोर्तेंस है उसके बाए में आज का थोट कुछ ना कुछ बजाएगा So today's positive thought is the day on which you have achieved to do something. Respect that day, celebrate that day. It is the most important day of your life थेखने से आपको पता चल गया होगा कि इसमें क्या बोला गया है इसमें यहां बोला गया है कि अगर आपको किसी दिन पर कोई achievement प्राप्त होती है आप किसी चीज को हासिल करने के लिए बहुत तिनों से लगे होए थे और एक दिन उसका result आने वाला है और वो achievement आपके reality बन जाती है तो आपको उस दिन को celebrate करना चाहिए उसको respect देना चाहिए देखिए ऐसा क्यों? अगर आप किसी दिन कोई भी achievement हासिल करते है आपको कोई बड़ी चीज हासिल होती है किसी भी दिन जिसमें आप बहुत मैनत से लगे हुए थे बहुत मैनत से जुटे हुए थे तो आपको उस दिन को celebrate करना चाहिए क्योंकि अगर आप उस दिन को celebrate करेंगे उस दिन को यादगार बनाएंगे तो it will motivate you वह आपको encourage करेंगा आगे और achievement हासिल करने के लिए और वह आपकी life में एक अलग अफ़र लाएगा जो आपको एकदम यादगार रहेगा तो जिसी भी दिन आपको को achievement हासिल हुए है तो आपको उसे यादगार बनाने के लिए पूर try करना है क्योंकि अगर आप उस दिन को यादगार बनाएंगे तो definitely आपको कुछ आगे और करने की आपको motivation मिलेगी और यह motivation आपके लिए बरकर आ रहेगी जिससे आप आगे और भी life में बहुत सारी achievement हासिल कर पाएंगे देखे इससे और बात निकल के आती है अगर दूसरे अंगल से देखे तो कि अगर किसी दिन पर आपको को achievement मिलने वाली थी अगर उसका result आने वाला था और उसका result negative आया आपको achievement नहीं बिली तो भी उस दिन को celebrate कीजी क्योंकि अगर आप किसी दिन फेल हुए उस दिन को celebrate करेंगे तो वो दिन भी आपको याद रहेगा कि celebretion के पीछे का purpose एकी है कि आपको वो दिन याद रहना चाहिए, क्योंकि अगर जिस दिन आप fail हुए, वो आपको दिन याद रहेगा, आपको यह बता चलेगा, कि यह दिन में अपने life पे दूसरी बार ना देदू हो, इस बार जो भी mistakes हुई है, जिसके करांड में इस चीज को हासिल नहीं कर पाया तो अगली बार में यह mistakes नहीं दो रहा हूँगा, और अगली बार यह failure achievement में convert होगा, तो इस दोनों प्रकार से, इस course से हम कुछ ना कुछ motivation ले सकते हैं, आपका success हो, आपकी failure हो, इस दिन को celebrate करना ना भूले, वो दिन आपको याद रहना चाहिए, उस दिन को चाहे इतना beautiful ब आपकी बार में बार में झाल